उत्तरप्रदेश में प्रयंका गांधी की एंट्री से सियासी सरगर्मी तेज हो गई है एक तुरफ जहां बीजेपी के लिए उत्तरप्रदेश करो या मरो की स्थिती में है तो वहीं दूसरी और कॉंगर्स यूपी को संजीबनी बूटी की तुरह मान रही है लेकिन इन सब चीजों से परे यूपी तक के टीम ने प्रयंका को राजनीत में उतारने के फैसलिको लेकर आम लोगों के मन को टटोलने की कोशिश की हमने अपने यूपी तक के कम्यूटी पर अपने दर्शकों से प्रयंका वाडरा के एंट्री को लेकर सवाल किया और उनसे राय मांगे हमने अपने दर्शकों से पूछा कि क्या प्रयंका के आने से बीजेपी को नुकसान होगा लेकिन 77 फीजदी लोग इस बात से तफाक नहीं रखते जी हाँ यूपी तक के 77 फीजदी लोगों का ये मानना है कि प्रियांका के चुनावी मैदान में उतरने के बाद भी बीजेपी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा वाकई जनता की ये राय सच में चौकाने वाली है अलगी दो फीजदी लोग ऐसे भी हैं जो अभी तक समझ नहीं पा रहे हैं कि प्रियांका के आने से बीजेपी को नुकसान होगा या नहीं आपको बता दें कि प्रियांका की सेक्रिय राजनीत में आने के बाद सियासी भूचाल साग्या है एक तरफ जहां कॉंग्रेस प्रियांका वाजरा को लेकर फ्रंट फोट पर खेलने को तयार है ता वहीं बीजेपी फिलहाल डिफेंसिफ मोड में खेल रही है और उनकी रणनीती अभी तक बाकी पार्टियों के लिए रहस समय बनी हुई है